दोस्तों EXAM मित्र में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। तो दोस्तों AIIMS BSc Nursing की फर्स्ट राउंड काउंसलिंग से रिलेटेड आपके काफ़ी सारे डाउट थे अपग्रेडेशन को लेकर। तो अपग्रेडेशन के क्या रूल्स हैं, जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी और साथ ही एक लाख की पेनल्टी किन्हें देनी होगी इस वीडियो में सारी जानकारी मिलेगी। वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को दबाइए, जिससे कि आने वाले सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों अगर आप फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करते हैं और आप अपना चॉइस फिल करने के बाद में आपको सीट अलॉट हो जाती है, तो सीट अलॉट होने के बाद में आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे। एक ऑप्शन रहेगा आपका accept allotted seat and do not wish to participate, ये आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा। सेकंड ऑप्शन आपको इस तरीके का आएगा, accept allotted seat and want to participate in second round. इस तरीके से दो ऑप्शन आएंगे। आपको सीट अलॉट होने के बाद में इन दोनों में से आपको एक ऑप्शन पे क्लिक करके आपको आगे की प्रोसेस में पार्टिसिपेट करना रहेगा। अगर आप इन दोनों में से किसी भी एक ऑप्शन पे क्लिक नहीं करते हैं तो आपका कैंडिडेचर कैंसिल कर दिया जाएगा। साथ ही आपको अगर सीट अलॉट हुई है तो वो भी आपकी कैंसिल कर दी जाएगी। तो ये इम्पोर्टेंट है आपको एक्सेप्ट या इसको दोनों ऑप्शन में से किसी को भी एक्सेप्ट करने के लिए। अगर आप फर्स्ट ऑप्शन को एक्सेप्ट करते हैं तो आपने जो सीट अलॉट हुई है वो आप ये मान लीजिए कि आपने उसको एक्सेप्ट कर लिया है और जो भी कॉलेज आपको अलॉट हुई है उसमें आपको फाइनल एडमिशन मिल जाएगा और उसमें आपको रिपोर्टिंग कर, करवानी रहेगी जो भी शेड्यूल जारी किया गया है उस डेट के दौरान। अगर आप सेकंड ऑप्शन एक्सेप्ट करते हैं तो सेकंड ऑप्शन का मतलब ये रहेगा कि आपने जो सीट अपलोड हुई है उसको आप एक्सेप्ट कर रहे हैं, लेकिन आप सेकंड राउंड काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना चाह रहे हैं, तो सेकंड राउंड काउंसलिंग में आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। आपको अगर फर्स्ट राउंड में जो कॉलेज अलॉट हुई है और वो आपको पसंद नहीं है, अगर आप सेकंड राउंड में जाना चाहते हैं तो आप सेकंड राउंड में जाने के लिए आपको ऑप्शन सेकंड वहाँ पे सेलेक्ट करना रहेगा। और उसके बाद में आपकी जो फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में जो सीट अलॉट हुई है वो आपकी ऑटोमेटिकली ही कैंसिल हो जाएगी और सेकंड राउंड में जो आपने फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में जो सीट आपको मिली थी वो किसी और कैंडिडेट को मिल जाएगी। तो आप अगर सेकंड राउंड में जाना चाहते हैं तो सोच समझ के आप सेकंड ऑप्शन पे क्लिक करना है। अगर आप सेटिस्फाई है जो भी आपको सीट मिली है तो आपको फिर फर्स्ट राउंड जो फर्स्ट ऑप्शन है उसको सिलेक्ट करना है। अब सेकंड राउंड काउंसलिंग में आपने अपग्रेडेशन करवा लिया, ये अपग्रेडेशन की प्रोसेस है और आपको सेकंड राउंड काउंसलिंग में कोई भी सीट अलॉट हो गई तो आपको उस पर रिपोर्टिंग करवानी ही रहेगी, ये नेसेसरी है। अगर आपको सेकेंड राउंड काउंसलिंग में भी कोई कॉलेज अलॉट हुई और आपको वो पसंद नहीं आई तो ये नहीं चलेगा। आपको जो सेकंड राउंड काउंसलिंग में सीट अलॉट होगी उस पर आपको एडमिशन लेना ही रहेगा। अगर आप उसमें एडमिशन नहीं लेते हैं तो आपको एक लाख रुपए की पेनल्टी देनी पड़ सकती है। तो सोच समझ के आपको अपग्रेडेशन करवाना है। तो आप यहाँ पे देख भी सकते हैं कि failure to join the upgraded seat, तो अगर आप फर्स्ट राउंड में पसंद नहीं है, सेकंड में आप अपग्रेड करना चाहते हैं और उसमें आपको अलर्ट हो गई है और आप उसमें भी ज्वाइन नहीं करना चाहते हैं तो फिर आपको एक लाख रुपए की पेनल्टी देनी पड़ सकती है। तो मेरा तो यही कहना है दोस्तों कि आपको अगर फर्स्ट राउंड में कोई भी सीट अलॉट हो जाती है तो आप उसे एक्सेप्ट कर लीजिए। अगर फिर भी आपको बाई चांस अगर फर्स्ट वाली आपको पसंद नहीं आती है तो आप सेकंड में अपग्रेड करवा सकते हैं, और सेकंड में आपकी चॉइस के अकॉर्डिंग नहीं मिल पाती है तो फिर आप अगर ज्वाइन नहीं करते तो आपको एक लाख रुपए की पेनल्टी आपको देनी पड़ सकती है। और साथ ही अगर आप ज्वाइन नहीं करते तो आपका कैंडिडेचर भी कैंसिल किया जा सकता है। और जो फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में पार्टिसिपेट लेंगे वो सेकंड राउंड काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अगर आप एग्जिट कर जाते हैं तो आपको सेकंड राउंड काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने का मौका नहीं मिलेगा। और दोस्तों ये अपग्रेडेशन का आपको केवल फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में ही दिया गया है। आगे की जो काउंसलिंग प्रोसेस होती है, जो भी राउंड होते हैं, उनमें आपको अपग्रेडेशन का कहीं भी इनके द्वारा मेंशन नहीं किया गया है। तो आपको केवल फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में ही अपग्रेडेशन का ऑप्शन दिया जाएगा। उसमें आप अपना एक्सेप्ट या आप accept allotted seat and want to participate in second round, या आप अपना वहाँ से चूज कर सकते हैं। अगर कोई भी डाउट आपका अपग्रेडेशन से रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट न्यू वीडियो में नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ में। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।